छत्तीसगढ़ के भिलाई में पूर्व मंत्री व भाजपा नेता प्रेम प्रकाश पांडेय ने Samachar Express से खास बातचीत की। उन्होंने अपने बदलते राजनीतिक दौर, अमित जोगी के जाति विवाद जैसे मुद्दों पर बड़ी बेबाकी से अपनी बात रखी। प्रेम प्रकाश पांडेय ने बदलते राजनीतिक दौर को लेकर कहा कि राजनीति का हर दौर अलग होता है। पहले मुद्दों की लड़ाई थी, अब ऐसा नहीं है। पहले सत्यमेव जयते था, अब सफल मेव जयते हो गया है। राजभवन व सरकार के टकराव को लेकर उन्होंने कहा कि जहां जहां कांग्रेस सरकार है वहां संवैधानिक संस्थाओं से टकराव की स्थिति है। भूपेश बघेल ममता बनर्जी की राह पे चल रहे हैं। राज्य का प्रमुख राज्यपाल होता है, राज्यपाल की शक्ति से सरकार चलती है और कांग्रेस की सरकार उसी की अवमानना करती है। यह राज्य के लिए अच्छी स्थिति नहीं है। जोगी की जाति को लेकर पांडेय ने कहा कि कांग्रेस लोकतंत्र को लेकर कभी सजग नहीं रही और हमेशा अपनी मनमानी करते आई है। जोगी जाति को लेकर भाजपा की छानबीन समिति ने निर्णय दिया था, जिसे फिर हाई कोर्ट से बहाल करके चुनाव लड़ने दिया गया। हम कानूनी प्रक्रिया का पालन करते हैं, लेकिन जोगी परिवार को चुनाव से लड़ने से रोकना ही कांग्रेस का उद्देश्य है। भिलाई से संवाददाता राशिद जमाल सिद्दीकी की रिपोर्ट।
राजनीति के अंदर एक काफ़ी लंबा दौर आपका गुजर गया है।
हम्म
आप वो छत्तीसगढ़ तो सन 2000 में बना है, उससे पहले भी आप छत्तीसगढ़ से भिलाई शहर से, भिलाई से आप विधायक रह चुके हैं।
हम्म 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 हम्म
आप सुंदरलाल पटवा जी के ज़माने में भी आप मंत्री थे, शिक्षा मंत्री थे।
हम्म हम्म
उसके बाद छत्तीसगढ़ बनने के बाद भी आप विधायक रहे, आप मंत्री रहे, विधानसभा अध्यक्ष बने।
हम्म हम्म।
उस दौर की राजनीति और आज के दौर की राजनीति में क्या अंतर लगता है?
देखिए, राजनीति और दौर का जहाँ तक सवाल है, हर दौर में समाज जो है अपने अनुसार चलता है।
नहीं, काफ़ी अनुभव लोगों के साथ आप काम किए हुए हो
अब मैं बता रहा हूँ तो समाज का जो हर कालखंड का एक एक ये है, तो वो दौर और था, उस दौर की आवश्यकताएं, ज़रूरतें, जो भी परिस्थितियां थी वो थी। अभी जो हो गया है वो अलग हो गया है। पहले उद्देश्य पूरक था, अभी तो क्या है कि परिणाम चाहिए।
जी,
पहले मुद्दों के लिए लोग लड़ते थे, अभी पूरे समाज का सोच जैसे बदल गया है। पहले सत्य में जयते माना जाता था, अभी सफल में जयते हो गया। तो जो सफल है वही सत्य है। तो ये एक समाज के सोच का परिवर्तन हुआ। राजनीति कहीं समाज के उससे अलग नहीं होती है। तो मेरा मानना है कि हर कालखंड की अपनी चीज़ें, योजनाएं होती हैं।
अपनी अपनी एक योजना है। ठीक, ये एक ये है कि आप विधानसभा के अध्यक्ष रह चुके हैं और वर्तमान में जो विरोध किया, एक विरोध हो रहा है यानी विशेष सत्र बुलाने का, तो ऐसा क्यों है? राजभवन में टकराव इसका हो रहा है।
देखिए, ये बड़ा दुर्भाग्य है कि कोई भी सरकार राजभवन से या दिल्ली की सरकार राष्ट्रपति भवन से, ये संवैधानिक संस्थाओं की बड़ी बड़ी बात करते हैं कि संवैधानिक संस्थाओं में गिरावट आ गई, ये भूल जा रहे हैं। मोदी जी प्रधानमंत्री थे, प्रणब मुखर्जी जी राष्ट्रपति, और प्रणब मुखर्जी जी के रहते मोदी जी 3 साल तक प्रधानमंत्री रहे। कभी भी राष्ट्रपति भवन और पीएम हाउस में तो नहीं हुआ, नहीं हुआ।
टकराव नहीं हुआ है, मगर आज ऐसा यहाँ हो रहा है हमारे स्टेट में।
ये आज छत्तीसगढ़ में नहीं, सारे जगह जहाँ जहाँ कांग्रेस रूल्ड स्टेट है या अपोजिशन, ममता बनर्जी की शैली में हमारे भूपेश बघेल भी जाना चाह रहे हैं।
जी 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 जी
हमारा कहना है भाई राजभवन जो होता है, देखिए स्टेट का हेड संवैधानिक दृष्टि से राज्यपाल रहता है।
जी
राज्यपाल अपनी शक्तियों को जो संविधान में लिखा है उसके अनुसार कैबिनेट में इनहेरेंट करता है, मतलब एक तरह से आप उसके पावर को लेकर के काम कर रहे हो, तो संवैधानिक दृष्टि से प्रमुख तो वो हुआ।
जी
तो काम जैसे हमने अपना अधिकार आपको काम करने के लिए दिया, पावर ऑफ अटॉर्नी आपको दिया, अब आप पावर ऑफ अटॉर्नी ले करके जिसका पावर है उसी की अवमानना करने जा रहे हो, तो ये अच्छी स्थिति नहीं है।
जी जी। एक बहुत अच्छी चीज़ सामने दिख रही मारवाही चुनाव से, जहां 15 साल आपकी सरकार थी भाजपा की थी, माननीय डॉक्टर रमन सिंह जी मुख्यमंत्री थे और आप भी मंत्री रहे। मारवाही में 15 साल तक जोगी जी उस बात का फैसला नहीं हो पाया था उनकी जाति का, मगर कांग्रेस के सरकार की बैठते ही एक ही झटके में उनकी जाति का फैसला कर दिया गया और बोला जाता था कि कहीं ना कहीं भाजपा के सपोर्ट में जोगी जी वहाँ से चुनाव जीतते थे। मगर आज तो जोगी का कैंडिडेट भी नहीं रहा, क्योंकि अमित जोगी की जाति की वजह से वो चुनाव से बाहर है मैदान से। आज कांग्रेस और भाजपा दोनों आमने सामने हैं, तो क्या रहेगा वहाँ का रिजल्ट अब?
देखिए वहाँ का रिजल्ट तो वहाँ की जनता तय करेगी क्या होगा। मैं आप जो पहले प्रश्न पूछे मैं उस पर पहले आऊँगा।
जी
जहाँ तक कांग्रेस का सवाल है तो कांग्रेस कभी भी लोकतंत्र और संवैधानिक व्यवस्थाओं के प्रति सजग भी नहीं रही है, सचेत भी नहीं रहती है और वो अपनी मनमानी करती आई है, चुनी हुई सरकारों को भंग कर देती है। 15 साल पहले जो व्यक्ति आदिवासी बोल करके उसको मुख्यमंत्री बनाए थे, हम लोगों ने कहा कि आदिवासी नहीं है, और हमारी सरकार ने भी, प्रदेश की छानबीन समिति ने भी उसके कास्ट सर्टिफिकेट को गलत साबित किया, लेकिन हाईकोर्ट से स्टे मिला। हम कानूनी प्रक्रियाओं का पालन करते हैं, ये कानून नहीं अपने अनुसार चलाते हैं। ये लोगों को जो अवसर मिले उसको रोकने के लिए आप हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, वहाँ से आएगा, आपको करना था। लेकिन इन्हें अमित जोगी और ऋचा जोगी को चुनाव लड़ने से रोकना इनका उद्देश्य था, बचा है।
सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश बचा हुआ है इनके लिए,
तो हम इसलिए हमने कहा ना कि हम कानून का पालन करते हैं, कानून की प्रक्रियाओं का पालन करते हैं, और ये सिर्फ अपनी इच्छाओं के अनुरूप राजनीतिक दृष्टि से जो विरोधी है उसमें शासन का दुरुपयोग करते हैं, और ये लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है। किसी को चुनाव लड़ने से रोकने की नीयत से इतनी जल्दी ये करना, कोर्ट जो भी फैसला देता बिल्कुल नहीं है उचित, इसलिए नहीं है कि कोर्ट फैसला देता
उचित नहीं है। ऐसे ये हो सकता था कि ऋचा जोगी या अमित जोगी वहां से चुनाव लड़ सकते थे, सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला आता उसके बाद भी अगर ये चुनाव जीतते तो उनको हटाया जा सकता था।
बिल्कुल क्यों नहीं, वो तो है। हम क्या बोल रहे हैं कि हमारी सरकार ने भी, हमारी प्रदेश छानबीन कमेटी ने दिया था निर्णय, लेकिन
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.